राधे राधे। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे पूजा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। आंवला नवमी कब है और आंवला दीपदान किस प्रकार से करना है, चलिए जान लेते हैं इस छोटी सी वीडियो में। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को आंवला नवमी या अक्षय नवमी के रूप में मनाया जाता है। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि 9 नवंबर को रात दस बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू हो रही है और अगले दिन 10 नवंबर को रात नौ बजकर एक मिनट पर इसका समापन होगा। आंवला नवमी 10 नवंबर को मनाई जाएगी क्योंकि उदया तिथि के कारण 10 नवंबर को ही हम इसकी पूजा करेंगे। इस दिन आंवले के पेड़ का पूजन कर परिवार की सुख समृद्धि की कामना की जाती है। इस दिन किया गया तप, जप, दान इत्यादि व्यक्ति को सभी पापों से मुक्त करता है। सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करने के लिए यह पूजा किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय नवमी के दिन आंवले के वृक्ष में भगवान विष्णु और शिव जी का निवास होता है। शास्त्रों के अनुसार अक्षय नवमी के दिन किया गया पुण्य कभी समाप्त नहीं होता है। यदि इस दिन कुछ खास उपाय किए जाएं तो धन धान्य की प्राप्ति होती है। अब जानते हैं आंवले वृक्ष की पूजा किस प्रकार करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे पूजा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। सबसे पहले आंवले वृक्ष के नीचे गंगा जल से छिड़काव करें। उसे पवित्र करने के बाद चारों तरफ घी के दीपक जलाएं। पूजन का फूल माला सभी अर्पित करें। आंवले के पेड़ की परिक्रमा करें और हल्दी कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं। पेड़ पर कमल गट्टा डालकर जल चढ़ाएं, जिससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। आंवले के वृक्ष के नीचे भोजन करें और जो ज़रूरतमंद हैं उनको भी भोजन कराएं। आंवले का दीपदान बहुत ही महत्व होता है, विशेष होता है। किस प्रकार से करना है? आंवले का फल आपको लाना है, 5 दीपदान कर सकते हैं, 7 कर सकते हैं, जिस प्रकार यथासंभव हो। आप थोड़ा सा कट कर लीजिएगा और उसमें घी या तेल से आप डुबोकर, तेल यानी कि तिल का तेल, उसको डुबोकर गोल बाती का दीपक बनाकर, बत्ती का दीप गोल बाती बनाकर घी की रख लीजिए। थाली में हल्दी कुमकुम कीजिए, आसन दीजिए और श्री हरि की पूजा करें, माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। दोनों का आवाहन करके मंत्र उच्चारण करके दीपदान की पूजा करें।
यथासंभव दान हो सके वो दान करें। इस प्रकार से दीप प्रज्वलित करके आप आंवले के वृक्ष के नीचे दीपदान कर सकते हैं, नहीं तो किसी नदी तालाब किनारे आप दीपदान कर सकते हैं। हो सके तो अपने घर में पूजा करने के बाद अपने मुख्य दरवाजे पर भी दीपदान कर सकते हैं। इस दिन किया गया दान अक्षय होता है, यानी कि कभी उसका क्षय नहीं हो सकता। माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए आप एक कमल गट्टा जरूर से आंवले के वृक्ष की जड़ में जल में डालकर चढ़ाएं, जिससे कि आपके घर में धन संपदा कभी भी कमी ना हो और माता लक्ष्मी पूरे वर्ष आपको सुख समृद्धि के साथ धन वैभव भी प्राप्त कराएं। इस प्रकार आप हल्दी कुमकुम का स्वास्तिक बनाएं और वही आंवले की थोड़ी सी जड़ अपने घर लेकर लाल कपड़े या पीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रखने से आपके घर में धन संपदा की कमी कभी नहीं होती है। इस प्रकार के किए गए उपाय आपको पूरे वर्ष माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कराता है। आप दीपदान करके माता लक्ष्मी को प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही उनका श्री हरि के साथ आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। ज़रूरतमंद लोगों को आंवले के वृक्ष के नीचे गरीब लोगों को दान दें, हो सके तो भोजन कराएं। पूरे परिवार के साथ आंवले के वृक्ष के नीचे छाँव में बैठकर भोजन इत्यादि करें। मीठे का भोग लगाएं, खीर यथासंभव मिष्ठान बनाकर माता लक्ष्मी का भोग लगाएं। इस प्रकार करने से आपके घर की बरकत होती है, साथ ही साथ आपके घर में वैभव और यश आता है। इस प्रकार किए गए दान पुण्य का लाभ आपको पूरे वर्ष प्राप्त होता है। भक्तजनों, जानकारी अगर आपको पूर्ण लगी हो, अच्छी लगी हो तो माता लक्ष्मी के लिए एक लाइक और जय माता दी कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। मिलते हैं किसी विशेष वीडियो की जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।